नमस्कार आप सभी का मेरे इस चैनल रोचक कथाय में पुना स्वागत है आज मैं आपको एक मोटिवेशनल कहानी आखरी प्रयास बताने जा रहा हूँ तो देर नहीं करते सुरू करते हैं आज की कहानी एक समय की बात है एक राज्य में एक प्रतापी राजा राज करता था एक दिन उसके दरबार में एक विदेशी आगंतुक आया और उसने राजा को एक सुन्दर पत्थर उपहार सुरूप प्रदान किया राजा वा पत्थर देखकर बहुत प्रसन्न हुआ उसने उस पत्थर से भगवान विश्णू की प्रतिमा का निर्मार कर उसे राज्य के मंदिर में इस्थापित करने का निर्ने लिया और प्रतिमा निर्मार का कारियर राज्य के महामंत्री को सौप दिया महामंत्री गाओं के सर्वसेष्ट मुर्तिकार के पास गया और इसे वह पत्थर देते हुए बोला, महराज मंदिर में भगवान विश्णू की प्रतिमा इस्थापित करना चाहते हैं, साथ दिवस के भीतर इस पत्थर से भगवान विश्णू की प्रतिमा तैयार कर राजमहल पहुचा देना, इसके लिए तुम्हें पचास स्वर्ण अपने आउजार में से उसने एक हथोड़ा लिया और पत्थर तोड़ने के लिए उस पर हथोड़े से वार करने लगा, किन्तु पत्थर जस का तस रहा, मुर्तिकार ने हथोड़े के कई वार पत्थर पर किये, किन्तु पत्थर नहीं तूटा, पचास बार प्रयास करने के उपरांथ मुर्तिका ने अंतिम बार प्रयास करने के उदेसे से हथोड़ा उठाया किन्तु यह सोचकर हथोड़े पर प्रहार करने के पूर्वही उसने हाथ खीच लिया कि जब पचास बार वार करने से पत्थर नहीं तूटा तो अब क्या तूटेगा वह पत्थर लेकर वापस महामंत्री के पास गया और उसे यह कह वापस कराया कि इस पत्थर को तोड़ना नामुम्किन है इसलिए इससे भगवान विश्नु की प्रतिमा नहीं बन सकती महामंत्री को राजा का आदेश हर इस्थिती में पूरा करना था इसलिए उसने भगवान विश्नु की प्रतिमा निर्मित करने का कारिय गाओं के एक साधारन से मुर्तिकार को सौब दिया पत्थर लेकर मुर्तिकार ने महामंत्री के सामने ही उस पर हथोड़े से प्रहार किया और वह पत्थर एक बार में ही तूट गया पत्थर तूटने के बाद मुर्तिकार प्रतिमा बनाने में जुड़ गया इधर महामंत्री सोचने लगा की कास पहले मुर्तिकार ने एक अंतिम प्रयास और किया होता तो सफल हो गया होता और पचास स्वर्ण मुद्राओं का हगदार बनता मित्रो हम भी अपनी जीवन में ऐसी परिस्थित्यों से दोचार होते रहते हैं कई बार किसी प्रयास को करने के पूर्व या किसी समस्या के सामने आने पर उसका निराकरन करने के पूर्व ही हमारा आत्मिस्वास दगमगा जाता है और हम प्रयास किये बिना ही हार मान लेते हैं कई बार हम एक दो प्रयास में असफलता मिलने पर आगे प्रयास करना छोड़ देते हैं जबकि हो सकता है कि कुछ प्रयास और करने पर कार्य पूर्ण हो जाता या समस्या का समधान हो जाता यदि जीवन में सफलता प्राप्त करनी है तो बार-बार असफल होने पर भी तब तक प्रयास करना नहीं छोड़ना चाहिए जब तक सफलता नहीं मिल जाती च्या पता जिस प्रयास को करने के पूर्व हम हाथ खीच ले वही हमारा अंतिम प्रयास हो और उसमें हमें काम्याभी प्राप्त हो जाए तो यह थी आज की एक मोटिवेशनल कहानी आशा करता हूँ आपको कहानी पसंद आई होगी पसंद आई होगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजे चैनल को सब्सक्राइब कीजे और इसे जाज़़ा शेर कीजे धन्यवाद